हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को BeautyMe Seema में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दिखाऊंगी कि आप आटा और नमक की मदद से कैसे अपने चेहरे पर पड़े दाग धब्बों को हटा सकते हैं, कैसे अपने रंग को निखार सकते हैं और कैसे खूबसूरत त्वचा पा सकते हैं। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहला और बहुत ही साधारण चीज़ हमें चाहिए वो है गेहूं का आटा। तो ये मैंने दो छोटे चम्मच गेहूं का आटा लिया है। गेहूं के आटे में काफ़ी सारे मिनरल्स होते हैं, तो ये आपकी स्किन की रंगत को बढ़ाते हैं, चेहरे पर दाग धब्बों को दूर करते हैं और आटे के इस्तेमाल से चेहरा बहुत ही चमकदार और कोमल भी होता है। तो अब इसमें मैं डालूंगी दो चुटकी नमक। नमक बहुत ही अच्छा है आपकी स्किन के लिए। नमक आपके पोर्स को डीप क्लींस करता है, इसको साफ करता है, जितनी भी गंदगी है उनको दूर करता है, बैलेंस करता है ऑयल प्रोडक्शन को। नमक बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप नोटिस किए होंगे जब भी हमारे गला बैठ जाता है या गले में खराश होता है तो हम गर्म पानी में नमक डाल के गार्गलिंग करते हैं, क्योंकि इसमें जो एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होता है ये हमारे थ्रोट की इन्फेक्शन को दूर करता है। तो इसी तरह से ये बैक्टीरिया को फाइट करता है और पिंपल्स और एक्ने को आने से रोकता है। अब इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं मिलाऊंगी वो है कच्चा दूध। बहुत ही अच्छा है आपके स्किन के लिए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं जो आपकी स्किन की दाग धब्बों को दूर करते हैं और चेहरे की चमक को और निखार को बढ़ाते हैं। तो इसमें मैं लगभग तीन चम्मच दूध डालूंगी। तो ये जो मैं मिलाऊंगी ये ऑप्शनल है। अगर आपकी स्किन ऑयली या एक्ने प्रोन है तो आप शहद को स्किप कर सकते हैं। और जिन लोगों की स्किन ड्राई है उनके लिए ख़ास आप एक चम्मच शहद मिलाइए। तो इसमें मैं एक चम्मच शहद डालूंगी। शहद बहुत ही कारगर है चेहरे पर पड़े दाग धब्बों को हटाने के लिए। तो इन सारी चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिला के इसका एक पेस्ट बना दीजिए। तो आप देख सकते हैं कि जो पेस्ट है बहुत रेडी है। आप इसको थोड़ा सा गाढ़ा ही रखिए। उसके बाद आप अपने चेहरे पे इस तरह से लगा दीजिए। इससे पहले आप अपने चेहरे को थोड़े से गर्म पानी से धो दीजिए। उसके बाद आप ये पेस्ट लगाइए। ये एक बहुत ही सरल रेमेडी है, लेकिन यकीन मानिए बहुत ही असरदार है। सबसे अच्छी बात है इस पैक की, इसे आप, आपको लंबे समय तक अपने चेहरे पे लगा के रखना नहीं है। सिर्फ दो से तीन मिनट ही इसे लगा के रखना है। रखने के बाद आप अपने हाथों को थोड़े से पानी में भिगोकर इस तरह से रब कीजिए।
इससे दाग धब्बे भी बहुत आसानी से दूर हो जाते हैं और स्किन आपकी बहुत ही स्मूथ और निखरी हो जाती है। करने के बाद आप ठंडे पानी से धो दीजिए। तो आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ लग रही है, बहुत ज़्यादा निखरी लग रही है। अगर आप इसे रेगुलरली हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल करेंगे तो आपके चेहरे पर जितने भी दाग धब्बे हैं वो दूर हो जाएंगे और आपका चेहरा इससे खिल जाएगा, इससे निखरी भी हो जाएगी। तो इसे इस्तेमाल करने के बाद आप अपने चेहरे पर थोड़ा सा जो स्वीट आलमंड ऑयल जो कि बादाम का तेल है वो मसाज कीजिए, इससे आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आप इस नुस्खे को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ आपका रिजल्ट शेयर कीजिए। अगर आपकी और भी कोई ऐसी ब्यूटी प्रॉब्लम्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी सेहत का ख्याल रखिए। Take care and bye bye.